नमस्कार दोस्तों, आइए आपको बताते हैं कौन है चंद्रशेखर उर्फ रावण। Dalit नेता चंद्रशेखर उर्फ रावण, Bhim Army चीफ चंद्रशेखर उर्फ रावण के बारे में आइए बताते हैं कौन है वो। साल 2017 में सहारनपुर के शब्बीरपुर गांव में दलितों और सवर्णों के बीच हिंसा की घटना हुई। इस हिंसा के दौरान एक संगठन उभर कर सामने आया जिसका नाम था Bhim Army. Bhim Army का नाम पूरा भारत एकता मिशन Bhim Army है। इसका गठन करीब छः साल पहले किया गया था। इस संगठन के संस्थापक और अध्यक्ष हैं चंद्रशेखर, जिन्होंने अपना उपनाम रावण रखा हुआ है। पेशे से वकील चंद्रशेखर के परिवार में दो बहनें हैं, जिनमें से एक की शादी हो चुकी है और दो भाई हैं। चंद्रशेखर खुद भी अविवाहित हैं। उनका दूसरा भाई पढ़ाई के साथ साथ एक मेडिकल स्टोर पर नौकरी करता है। एक चचेरा भाई है जो इंजीनियर है। शब्बीरपुर में हुई हिंसा के बाद रावण ने 9 मई 2017 को सहारनपुर के रामनगर में महापंचायत बुलाई। उस महापंचायत के लिए पुलिस ने अनुमति नहीं दी, लेकिन सोशल मीडिया के जरिए महापंचायत की सूचना भेजी गई। सैकड़ों की संख्या में लोग इसमें शामिल होने के लिए पहुंचे, जिन्हें रोकने के लिए दौरान पुलिस और Bhim Army के समर्थकों के बीच संघर्ष हुआ और इसके बाद चंद्रशेखर के खिलाफ मामला दर्ज कर उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। करीब छः साल पहले 2011 में गांव के कुछ युवाओं के साथ मिलकर चंद्रशेखर ने भारत एकता मिशन Bhim Army का गठन किया था। Bhim Army आज Dalit युवाओं का एक पसंदीदा संगठन बन गया है। सोशल मीडिया पर भी इस संगठन से बड़ी संख्या में लोग जुड़े हुए हैं। खास बात यह है कि इस संगठन में Dalit युवकों के साथ पंजाब, हरियाणा, सिख युवा भी जुड़े हुए हैं। सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर समेत पश्चिमी यूपी यह संगठन अपनी खास पहचान बनाए हुए हैं। जिस समय Bhim Army का गठन किया गया था उस समय संगठन का उद्देश्य Dalit समाज की सेवा करना और इस समाज की गरीब कन्याओं के लिए धन जुटाकर उनका विवाह कराना था। रामनगर में हुए बवाल के बाद इस संगठन का स्वरूप बदल गया। चंद्रशेखर का कहना है कि जिस दिन यह बवाल हुआ उस दिन का वह परिवार के सदस्यों के साथ अपने गांव छुटमलपुर स्थित घर पर थे। चंद्रशेखर बताते हैं कि दस मई को रामपुर में हुई वारदात में भी सभी लोग Bhim Army के सदस्य नहीं थे। उन्होंने कहा कि रामपुर में बवाल होने के बाद अधिकारियों ने उसे विरोधियों को शांत करने के लिए बुलाया था। चंद्रशेखर का कहना है कि राजनीतिक दलों को सभी समुदायों के वोटों की जरूरत होती है, लेकिन कोई भी वास्तव में दलितों की परवाह नहीं करता है। चंद्रशेखर उदाहरण देते हुए कहते हैं कि गुजरात के ऊना में दलितों की पिटाई और हैदराबाद में रोहित वेमुला की आत्महत्या ऐसे मामले हैं जहां पर दलितों की कोई सुनवाई नहीं हुई। हमारे लोगों पर हर दिन अत्याचार किया जाता है और उनके आसपास उन, उनके बारे में आवाज़ उठाने के लिए कोई नहीं है। वो पुलिस में नहीं जा सकते क्योंकि वे हमारी बात नहीं सुनते हैं। चंद्रशेखर के मुताबिक भीम सेना एक ऐसा मंच है जहाँ हम युवाओं को अपने Dalit समाज के हित में कार्य करने के लिए जागरूक करते हैं। वो भगवान बुद्ध की शिक्षाओं के साथ साथ डॉक्टर अंबेडकर के अहिंसावादी रास्तों का पालन करते हैं। उन्होंने कहा कि मैं सभी को बताता हूँ कि इन दिनों में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि दमन से लड़ने के लिए Dalit शिक्षित हों। उन्होंने एक तरह से ये इशारा करते हुए कहा कि जो आज की सरकारें हैं वो एक तरह से दमन नीतियों पर आधारित है। दमन आ, मतलब वो दलितों का दमन, मतलब ऐसा कहना चाह रहे थे कि अगर Dalit शिक्षित होगा तो सरकार की नीतियों का विरोध कर पाएगा और एक समझदार होगा, अपने हिसाब से अपने पैर पे खड़ा हो पाएगा, सक्षम हो पाएगा, ये कहना चाहते थे चंद्रशेखर। चंद्रशेखर जो हैं Dalit युवाओं के बीच काफ़ी ज़्यादा प्रेर उनके प्रेरणा स्रोत की तरह से बन गए हैं। जैसे कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को लोग अपना प्रेरणा स्रोत मानते हैं, उनके उनके अहिंसावादी और उनके तमाम विचारों को मानकर चलते हैं। वैसे ही चंद्रशेखर की युवाओं के बीच काफ़ी ज़्यादा पहचान हो गई है। यहाँ तक कि युवा यूथ आइकॉन का भी दर्जा उन्हें मिल चुका है चंद्रशेखर उर्फ रावण को। तो ऐसे में चंद्रशेखर उर्फ रावण जो है पॉलिटिकल में देखते हैं कितना आगे चलकर क्या कर पाते हैं। अभी तक उन्हें किसी भी विशेष तरह से किसी पार्टी को ज्वाइन नहीं किया है। कांग्रेस की तरफ से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें थी कि वो ज्वाइन करेंगे, लेकिन उन्होंने रैलियां भले की, कांग्रेस का समर्थन भी दिया, कई रैलियों में उन्होंने बोला, लेकिन उन्होंने खुलकर किसी पार्टी का समर्थन या विरोध नहीं किया। तो इसी ऐसी तमाम जानकारी, खबरों, बायोग्राफी।